ओम शांति। 25 जनवरी 1969 की Avyakt Murli. समर्पण की ऊंची स्टेज, श्वासोश्वास स्मृति। अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर अव्यक्त को व्यक्त में देखो। आज एक प्रश्न पूछ रहे हैं, सर्व समर्पण बने हो? बच्चों ने उत्तर दिया, सर्व समर्पण तो है ही। यह सभी का विचार है या कोई और का कोई और विचार भी है? सर्व समर्पण किसको कहा जाता है? सर्व में यह देह भा, देह का भान भी आ जाता है। देह ले लेंगे तो देनी भी पड़ेगी, लेकिन देह का भान तोड़कर समर्पण बनना है। आप क्या समझते हो, देह के अभिमान से भी संपूर्ण समर्पण बने हो? मर गए हो व मरते रहते हो? देह के संबंध और मन के संकल्पों से भी तुम देही हो। यह देह का अभिमान बिल्कुल ही टूट जाए तब कहा जाता है सर्व समर्पणमय जीवन। जो सर्व त्यागी सर्व समर्पण जीवन वाला होगा उनकी ही संपूर्ण अवस्था गाई जाएगी। जब संपूर्ण बन जाएंगे तो साथ जाएंगे। आपने शुरू में संकल्प किया था ना कि बाबा जाएंगे तो हम भी साथ जाएंगे, फिर ऐसा क्यों नहीं किया? यह भी एक स्नेह है। और संग तोड़ एक संग जोड़ने की यह जो चेन है, जो अंत समय की निशानी है। जब कहा था तो क्यों नहीं शरीर छोड़ा? छोड़ सकते हो, अभी छूट भी नहीं सकता, क्योंकि जब तक हिसाब किताब है अपने शरीर से तब तक छूट नहीं सकता। योग से या तो भोग से हिसाब किताब तो चुक तो ज़रूर करना ही पड़ता है। कोई भी कड़ा हिसाब किताब रहा हुआ है तो यह शरीर रहेगा, छूट नहीं सकता। वैसे तो समर्पण हो ही, लेकिन अब संपूर्ण की स्टेज ऊंची हो गई है। समर्पण की स्टेज ऊंची हो गई है। समर्पण उसको कहा जाता है जो श्वासोश्वास स्मृति में रहे, एक भी श्वास विस्मृति का ना हो, हर श्वास में स्मृति रहे। और ऐसा जो होंगे उनकी निशानी क्या है? उनके चेहरे पर क्या नजर आएगा? क्या उनके मुख पर होगा? मालूम है क्या उनके मुख पर होगा? मालूम है? बच्चों ने उत्तर दिया, हर्षित मुख। हर्षित मुक्ता के सिवाय और भी कुछ होगा? जो जितना सहनशील होगा उनमें उतनी शक्ति बढ़ेगी।
जो श्वासोश्वास स्मृति में रहता होगा उसमें सहनशीलता का गुण ज़रूर होगा और सहनशीलता होने के कारण एक तो वह हर्षित होगा, दूसरा शक्ति दिखाई देगी, उसके चेहरे पर निर्बलता नहीं। यह जो कभी-कभी मुख से निकलता है कि कैसे करे, क्या होगा, यह शब्द निर्बलता के है जो नहीं निकलने चाहिए। जब मन में आता है तो मुख पर भी आता है, परंतु मन में नहीं आना चाहिए। मन मना भव मध्याजी भव। मन मनाभव का अर्थ तो बहुत गुह्य है। जैसे ड्रामा का सेकंड बाय सेकंड जिस रीति से जैसे चलता है, उसी के साथ साथ मन की स्थिति ऐसी ही ड्रामा की पटरी पर सीधी चलती रहे, ज़रा भी हिले नहीं, चाहे संकल्प से चाहे वाणी से, ऐसी अवस्था हो। ड्रामा की पटरी पर चल रहे हो ना, परंतु कभी-कभी रुक जाते हो, मुख कभी-कभी हिल जाता है, मन की स्थिति हिलती है, फिर आप पकड़ते हो, यह भी जैसे एक दाग हो जाता है। फिर भी एक बात अब तक भी कुछ वाणी तक तो आई है, प्रैक्टिकल में नहीं आई है। कौन सी बात? वाणी तक आई है परंतु प्रैक्टिकल में नहीं आई। यही ड्रामा की ढाल जो सुनाई, लेकिन और बात भी बता रहे थे, वह ये है जैसे अब समय नज़दीक है, वैसे समय के अनुसार जो अंतर्मुखता की अवस्था वाणी से परे अंतर्मुख होकर कर्मणा में अव्यक्त स्थिति धारण करने की अवस्था दिखाई देनी चाहिए, वह कुछ अभी भी कम है। कारोबार भी चले और यह स्थिति भी रहे, यह दोनों ही इकट्ठा एक समान रहे, अभी इसमें कमी है। अब साकार तो अव्यक्त स्थिति स्वरूप में स्थित है, लेकिन आप बच्चे भी अव्यक्त स्थिति में स्थित होंगे तो अव्यक्त मुलाकात का अलौकिक अनुभव कर सकते हो। एक मुख्य बात और भी है, वर्तमान समय ध्यान पर देते हैं जो तुम्हारे में होनी चाहिए, वो कौन सी? कोई के मन में आता है? जो मुख्य साकार रूप में भी कहते हैं, कहते थे अमृत वेले उठना। अमृत वेले का वातावरण वायुमंडल ऐसे ही रहेगा। साकार में अमृत वेले बच्चों से दूर होते हुए भी मुलाकात करते थे, लेकिन अभी जब अमृत वेला चक्कर लगाने बाबा आते हैं तो वह वायुमंडल देखा नहीं है। क्यों थक गए?
इस अमृत वेले के अलौकिक अनुभव में थकावट दूर हो जाती है, परंतु यह कमी देखने में आती है। यह बाप दादा की शुभ इच्छा है कि जल्दी से जल्दी इस अव्यक्त स्थिति का हर एक बच्चा अनुभव करे। वैसे तो आप जब साकार से, साकार रीति से मिलते थे तो आपकी आकारी स्थिति बन जाती थी। अब जितना जितना अव्यक्त आकारी स्थिति में स्थित होंगे उतना अलौकिक ही अनुभव करेंगे। अच्छा, ओम शांति।